Hello everyone, welcome to our YouTube channel Dhangar Chemistry Lectures. So today we are discuss about our next topic that is मस्तिष्क यानी कि ब्रेन। इससे पहले वाले जो लेक्चर्स थे उसमें हमने क्या पढ़ा था, हमारा कौन सा चैप्टर चल रहा है, नियंत्रण एवं समन्वय, control and coordination. इससे पहले वाले लेक्चर में हमने जनरल डिस्क्रिप्शन पढ़ा था इस चैप्टर के बारे में कि तंत्रिका कोशिका क्या होती है, न्यूरॉन्स क्या होते हैं, तंत्रिका कोशिका कैसे कार्य करती है, प्रतिवर्ती क्रियाएं क्या होती है, प्रतिवर्ती चाप क्या होता है। जो उसने पहले वाला लेक्चर नहीं अटेंड किया वो अटेंड करें, उससे आपके बेसिक कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो जाएंगे। आज हम पढ़ने वाले हैं कि ब्रेन क्या होता है यानी कि मस्तिष्क क्या होता है। हमने तंत्रिका कोशिकाओं के थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं। देखो, जो हमने देखा था कि तंत्रिका तंत्र यानी कि हमारा नर्वस सिस्टम कितने पार्ट से मिलकर बना होता है, दो पार्ट से मिलकर बना होता है। कौन कौन से? एक पढ़ा था हमने सीएनएस यानी कि केंद्रीय तंत्रिका तंत्र, एक हमने पढ़ा था पीएनएस यानी कि पेरिफेरल तंत्रिका तंत्र या नर्वस सिस्टम। अब सीएनएस में हमने क्या पढ़ा था? सीएनएस में हमने पढ़ा था कि ये बनता है मस्तिष्क और मेरुरज्जु से यानी कि स्पाइनल कॉर्ड से। और पेरिफेरल नर्वस सिस्टम हमने पढ़ा था ये किससे बनता है, कंकाल और मेरु तंत्रिकाओं से। ठीक है, इतना तो क्लियर था आपको पहले। अब और भी बहुत सारी चीज़ें बताई थी मैंने, वो सब समझने के लिए या पढ़ने के लिए आपको पहले वाला वीडियो देखना पड़ेगा। तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं सिर्फ और सिर्फ मस्तिष्क के बारे में, जो कि किसके अंदर सुरक्षित रहता है। मैंने आपको बताया था यहाँ पे हमारा मस्तिष्क होता है, यानी कि ये क्या है, हमारा ब्रेन है। ये किसके अंदर सुरक्षित है, कपाल के अंदर सुरक्षित है, जो हड्डियों का बना हुआ क्या होता है, एक बॉक्स होता है। ठीक है, तो आज हम ब्रीफ डिस्क्रिप्शन किसके ऊपर पढ़ने वाले हैं, मस्तिष्क के ऊपर पढ़ने वाले हैं। Brief description in the sense कि जितना एनसीईआरटी टेंथ में दे रखा है, क्योंकि एक्स्ट्रा पढ़ने से कोई सेंस नहीं है आपकी, जितना आना है। और जो समझने वाली बात है यानी कि जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो आपकी बुक में नहीं है वो मैं आपको बताऊंगी ही, बट एक्स्ट्रा नहीं चलना है, जितना है उतना ही। तो देखो, करें हम स्टार्ट। ब्रेन यानी मस्तिष्क कैसा होता है, ये कपाल में सुरक्षित।
स्टार्ट करते हैं हम ब्रेन। डायग्राम मैंने ऑलरेडी ड्रॉ करके रखा है हमेशा की तरह, ताकि टाइम कम कंज्यूम हो, समझ ज़्यादा आए, टाइम का यूटिलाइज हो जाए। देखो ये है हमारे ब्रेन का स्ट्रक्चर। क्या है ये ब्रेन है हमारा, ऐसा ही होता है, धूसर रंग का होता है, भूरे भूरे रंग का होता है, यहाँ पे होता है। और ये जो स्ट्रक्चर यहाँ पे मैंने ख़त्म की है, ये कहाँ पे ख़त्म होती है, हमारे इस वाले पार्ट में, ठीक है। अब देखो आप <coughs> जो हमारा ब्रेन है वो कपाल में सुरक्षित रहता है। सबसे इम्पॉर्टेंट बात, ये रहा कपाल, बताया था मैंने आपको किसमें सुरक्षित रहता है हमारा ब्रेन, कपाल में सुरक्षित रहता है। अब जो हमारा ब्रेन है, हमारा मस्तिष्क है, वो तीन भागों में डिवाइडेड रहता है, यानी तीन भागों में बांटा गया हमारे मस्तिष्क को। कौन कौन से? एक अग्र मस्तिष्क होता है, एक मध्य मस्तिष्क होता है और एक पश्च मस्तिष्क होता है। यानी कि सबसे आगे वाला, सबसे बीच वाला और सबसे लास्ट वाला, लास्ट बट नॉट लीस्ट। तो देखो ये है हमारा मस्तिष्क, जो किससे कवर्ड है, कपाल से, यानी कि हड्डियों का बना हुआ एक ढांचा है जिससे ये हमारा ब्रेन कवर्ड है। इसके बाद सबसे पहले हम देखेंगे हमारा जो अग्र मस्तिष्क होता है। तो अग्र मस्तिष्क वाला भाग कौन सा होगा, ये वाला, ये दिख रहा है आपको, ये किसमें आता है, हमारा फोर ब्रेन है, ये अग्र मस्तिष्क है हमारा। इस अग्र मस्तिष्क को क्या कहा जाता है, एक सोचने वाला पार्ट कहा जाता है, यानी कि जो हमारी सोचने समझने की शक्ति होती है वो किसके पास होती है, हमारे अग्र मस्तिष्क के पास होती है, यानी कि इसके पास होती है। इसी के द्वारा हमारी ऐच्छिक क्रिया नियंत्रित होती है, यानी हम कुछ करना चाहते हैं, यानी कि अगर मैं यहाँ पे लिखना चाह रही हूँ, मैं आपको समझाना चाह रही हूँ, या जो भी मैं आपको व्हाटएवर समझा रही हूँ, वो सब कौन नियंत्रित कर रहा है, वो सब नियंत्रित कर रहा है मेरा अग्र मस्तिष्क, ठीक है। यानी सोचने समझने की शक्ति किसके पास है, अग्र मस्तिष्क के पास है, इसके पास है। कैसे सोचता समझता है ये, यानी कि जो तंत्रिका कोशिकाएं मैंने आपको इससे पहले वाले लेक्चर में समझाया था, जब वो तंत्रिका कोशिकाएं किसी विद्युत संवेग को लेकर आती है तो वो विद्युत संवेग को लेकर कहाँ पे आती है, वो आती है अग्र मस्तिष्क के पास। और अग्र मस्तिष्क पर आने के बाद ही अग्र मस्तिष्क क्या करता है कि उस सूचनाओं के प्रति क्या रिएक्ट करना है, वो मैसेज किसको देता है, किसको कन्वे करता है, वो मैसेज देता है रिसेप्टर को, और रिसेप्टर फिर अफेक्ट करता है, अफेक्टर के पास जाता है। वही सारी चीज़ें वापस रिपीट होती है जो मैंने आपको इससे पहले वाले लेक्चर में पढ़ाई है। लेकिन बस बताने का अभी मेन पर्पस ये है कि किसके द्वारा नियंत्रित हो रही है, वो अग्र मस्तिष्क के द्वारा। वहाँ पर हमने सिर्फ ये पढ़ा था कि मस्तिष्क द्वारा नियंत्रित हो रही है, और यहाँ पे हम क्या पढ़ रहे हैं कि मस्तिष्क के कौन से वाले भाग द्वारा नियंत्रित हो रही है। धीरे धीरे चीज़ें क्या होती है, बढ़ती जाएगी, आपके समझने की शक्ति भी बढ़ती जाएगी।
अब ये अग्र मस्तिष्क तो हो गया, लेकिन इस अग्र मस्तिष्क में भी क्या होता है, बहुत सारे पार्ट्स होते हैं, यानी कि अलग-अलग भागों में डिवाइड होता है। अब अग्र मस्तिष्क का एक सबसे मेन जो है पॉइंट वो मैं आपको बताना चाहूँगी कि ये क्या करता है, साहचर्य को पृथक कर देता है। दैट मीन्स ये क्या करता है कि कुछ भी क्रिया हुई, हमने उसके प्रति अनुक्रिया प्रदर्शित करी। सपोज कि हमें कुछ कुछ गर्म लगा है, ठीक है, तो ये क्या करेगा, गर्म लगा यानी हमारे हाथ पे कुछ गर्म लगा, तो हाथ के पास क्या है, सूचना है, वो सूचना कहाँ गई, ब्रेन में गई। तो ब्रेन के बाद जो पहले से सूचना स्टोर है या अभी जो सूचना आई, ये सब क्या करता है, सारी सूचनाओं को मिला के, है ना, जो आई है सूचना, पहले से स्टोर है सूचना, उन सबको मैच करके फिर हमें क्या करता है, मैसेज कन्वे करता है कि हाँ अब आप ये करो, आपको करना चाहिए, नहीं करना चाहिए। तभी कहते हैं ना सोच समझ के काम। तो सोच समझ के काम क्या, हमारे ब्रेन के पास ऑलरेडी जो पहले से पड़ा है और अभी जो हमने डाला, उन सबके प्रति क्रियाओं को देखकर, यानी सबको मैच करके क्या चीज़ सही है हमारे लिए, वो चीज़ हमें बताता है, या हमारी तंत्रिका कोशिकाओं को वो संवेग देता है जो वो विद्युत आवेग के द्वारा जहाँ तक लेकर जाना होता है वहाँ तक लेकर जाती है। हुआ क्लियर आपको? इसके बाद सेकंड आता है हमारा मध्य मस्तिष्क। ये रहा हमारा मध्य मस्तिष्क। तो हमारा मध्य मस्तिष्क क्या करता है कि ये अनैच्छिक क्रियाओं पर नियंत्रण करता है। हम्म, मध्य मस्तिष्क का काम क्या रहता है, अनैच्छिक क्रियाओं पर नियंत्रण करना। जैसे कि कांटा चुभा तो हाथ हटाना, एकदम गर्म लगा तो हाथ हटाना, शेर आया ना, मैंने अभी आपको प्रतिवर्ती क्रियाएं समझाई थी, वो प्रतिवर्ती क्रिया किसके द्वारा होती है, वो प्रतिवर्ती क्रिया होती है मध्य मस्तिष्क के द्वारा, है ना। प्रतिवर्ती क्रियाओं में मैंने आपको समझाया था कि क्या होता है, अचानक ही कुछ आ गया हमारे सामने, शेर आ गया तो हमें भागना है, तो वो सब किसके द्वारा नियंत्रित होता है, वो सब नियंत्रित होता है हमारे मध्य मस्तिष्क के द्वारा। किसके द्वारा नियंत्रित होता है, मध्य मस्तिष्क के द्वारा नियंत्रित होता है वो सब। अब ये तो हो गया कि शेर आया हम भाग गए, मध्य मस्तिष्क। इसके अलावा जो सिर की, गर्दन की जितनी भी क्रियाएं होती है, है ना, यानी कि देखना, एकदम देखना, ये करना, हमारे सामने कोई आया तो गर्दन उठा के देखना, कुछ हुआ है तो फट से पलटना, ये सारी चीज़ें, या चीज़ें नहीं बोलेंगे हम इनको, क्या बोलेंगे, क्रियाएं। ये सारी क्रियाएं किसके द्वारा नियंत्रित हो रही है, ये सारी क्रिया नियंत्रित हो रही है हमारे मध्य मस्तिष्क के द्वारा। अब मध्य मस्तिष्क में कुछ मेन चीज़ें हैं, हाइपोथैलेमस और मास्टर ग्लैंड यानी कि पीयूष ग्रंथि। ये हाइपोथैलेमस और पीयूष ग्रंथि तो हम पढ़ेंगे आगे जब हम अंतःस्रावी ग्रंथियाँ पढ़ेंगे, लेकिन यहाँ पे अगर आया है तो आप समझ लो। देखो हाइपोथैलेमस और मास्टर ग्लैंड दोनों ही क्या है, मध्य मस्तिष्क के पार्ट है, यानी कि मध्य मस्तिष्क में क्या होता है, पीयूष ग्रंथि भी होती है और हाइपोथैलेमस भी होता है। पीयूष ग्रंथि को मास्टर ग्लैंड भी बोलते हैं, आप सभी को पता होगा। क्यों बोलते हैं इसे मास्टर ग्लैंड? क्योंकि इसके अंदर से या इसमें से जो केमिकल सिक्रेट होते हैं, जो रसायन निकलते हैं, वो क्या करते हैं, ग्रोथ शो करते हैं, यानी ग्रोथ हार्मोन्स जिसे कहा जाता है वो किससे निकलते हैं, पीयूष ग्रंथि से निकलते हैं। इसके अलावा सबसे इम्पॉर्टेंट जो कैरेक्टर है मास्टर ग्लैंड का, पीयूष ग्रंथि का, वो ये है कि हमारी बॉडी में जितनी भी अंतःस्रावी ग्रंथियाँ होती हैं, यानी कि जिनका सिक्रेशन डायरेक्टली किस में होता है, ब्लड में होता है, तो उन सारी ग्रंथियों को, उन सारी ग्रंथियों के जो हार्मोन्स होते हैं उनको कंट्रोल करने का काम भी कौन करती है, पीयूष ग्रंथि करती है। कौन करती है? पीयूष ग्रंथि, यानी कि मास्टर ग्लैंड। इसीलिए इसको क्या कहा जाता है, मास्टर ग्लैंड कहा जाता है। अब यहाँ पर एक इम्पॉर्टेंट आंसर मिल रहा है आपको कि पीयूष ग्रंथि कहाँ सिचुएटेड होती है, तो हाइपोथैलेमस के नीचे, लेकिन मध्य मस्तिष्क में। पीयूष ग्रंथि किसका पार्ट हो गया, मध्य मस्तिष्क का भाग हो गया। हुआ समझ, हुआ क्लियर, सॉरी आया समझ। अब बात आती है हमारे पश्च मस्तिष्क की, यानी कि हमारा जो पश्च मस्तिष्क होता है उसकी। तो पश्च मस्तिष्क में क्या होता है, हमारा मेड्यूला और पोन्स, ठीक है, ये हो गया हमारा मेड्यूला और ये हो गया हमारा, ये तो रहा मेड्यूला है ना, और ये वाला जो पोर्शन दिख रहा है आपको, ये ये क्या हो गया हमारा पोन्स। अब मेड्यूला पोन्स तो क्या है, पश्च मस्तिष्क का मेन जो वर्क है वो समझ लो आप। जो मेड्यूला होता है वो क्या करता है, कुछ क्रियाएं होती है ना हमारी बॉडी में, हमने डाइजेशन पढ़ा था, डाइजेशन आप लोगों ने समझा भी था बहुत अच्छे से। उस कंडीशन में क्या होता है कि लार का सिक्रेशन होता है हमारी बॉडी से, है ना, सलाइवा का सिक्रेशन होता है, समझाया था मैंने आपको। उस सलाइवा का निकलना, हमारी जीभ से जो लार निकल रही है उसका निकलना कौन कंट्रोल करता है, उसका निकलना कंट्रोल करता है ऑब्वियसली हमारा ब्रेन करता है। ब्रेन का कौन सा वाला पार्ट करता है, पश्च मस्तिष्क का मेड्यूला। इसके अलावा बहुत लोगों को बीपी का प्रॉब्लम होता है ना, या नहीं भी होता है तो आप सभी ने सुन रखा होगा कि बीपी क्या होता है, ब्लड प्रेशर, है ना। हार्ट की वॉल्स पे जब प्रेशर आता है, ये भी मैं आपको पढ़ा चुकी हूँ, तब बीपी क्रिएट होता है। ये बीपी लो भी होता है, है ना, बहुत सारी कंडीशंस में ये बीपी हाई भी होता है। तो ये बीपी भी किसके थ्रू कंट्रोल होता है, ये बीपी कंट्रोल होता है हमारे पश्च मस्तिष्क के मेड्यूला द्वारा, ठीक है। एक तो क्या हो गया सलाइवा का secretion, and second one is क्या बताया सेकंड मैंने अभी आपको? एक सलाइवा का सिक्रेशन बताया, सेकंड मैंने आपको बताया बीपी यानी कि ब्लड प्रेशर। अब बीपी हो गया, लार हो गया, एक और चीज़ उल्टी आना जिसको वमन कहा जाता है ना। बहुत सारी कंडीशन में क्या होती है कि वॉमिट होती है, बहुत लोगों की स्मेल से होती है, गाड़ी में जाते तो होती है, बहुत सारी so many conditions are there जिससे उल्टी होती है। तो उसको भी कौन कंट्रोल करके रखता है? पश्च मस्तिष्क का मेड्यूला है ना। मेड्यूला के कितने काम हो गए? तीन काम हो गए। बीपी को रेगुलेट करता है, उल्टी को रेगुलेट करता है, यानी कि नियंत्रण कर रहा है ना, और सलाइवा पर भी नियंत्रण करता है ना, सलाइवा के सिक्रेशन पे भी क्या करता है, अपना कंट्रोल बना के रखता है। इसके अलावा पश्च मस्तिष्क का एक और मेन काम है जो आप लोगों को सामने ही दिख रहा है, ये नहीं मैं मतलब हमारी बॉडी को जो बैलेंस करने का काम होता है, बैलेंस कौन करके रखता है? बैलेंस करके रखता है पश्च मस्तिष्क। कैसे? देखो, आप साइकिल चला रहे हो, यानी साइकिल को आप चला रहे हो तो एक जैसा आपको पैडल लगाना है तो आपकी साइकिल चलेगी। साइकिल छोड़ो, आप आ, गाड़ी चला रहे हो, टू व्हीलर चला रहे हो, फोर व्हीलर चला रहे हो, है ना, तो आप सीधी रेखा में चल रहे हो, वो सारी चीज़ें क्या होती है, कब होगी? अगर हम पैरों से चल रहे हैं तो हम क्या करेंगे, एक निश्चित मतलब पैर जितने लेने हैं आगे उतने लेंगे और एक सीधी रेखा में ही चलेंगे, बैलेंस बना के चलेंगे। टर्न लेना हो वो बात अलग है, बट नॉर्मल कंडीशन में तो हमारी बॉडी को जो बैलेंस करने का काम करता है ना, जो बैलेंसिंग का काम करता है, वो कौन कर रहा है? बैलेंस करने का काम भी कौन कर रहा है? हमारा पश्च मस्तिष्क। आया समझ में? अग्र मस्तिष्क पश्च मस्तिष्क के मेन काम क्या रहते हैं और कैसे हो रहे हैं, ये डायग्राम भी समझ आया। अब देखिए, ये तीन चीज़ें तो मैंने आपको समझाई है, अग्र मस्तिष्क और मध्य मस्तिष्क और हमारा पश्च मस्तिष्क, ये रहा पश्च मस्तिष्क। इसके बाद ये प्रमस्तिष्क क्या होता है? देखिए जो खाली सीरा होता है ये क्या होता है? प्रमस्तिष्क। और ये क्या होता है? एक तरल द्रव से भरा रहता है, यानी कि तरल गुब्बारे के समान होता है। कैसा होता है ये? तरल गुब्बारे के समान होता है। इसको क्या कहा जाता है? ये एक प्रघात अवशोषण का केंद्र माना जाता है। ये जो प्रमस्तिष्क का क्षेत्र है क्या माना जाता है? ये प्रगाढ़ अवशोषण का केंद्र। मैं लिख के बताती हूँ आपको क्या होता है ये।
प्रघात अवशोषण का केंद्र है और कैसा है ये? ये है तरल गुब्बारे के समान ना, जिसको एक और नाम है, आपको वो नाम क्लियर हो जाएगा, इसको बोलते हैं सेरिब्रोस्पाइनल फ्लूइड। आया समझ में? सेरिब्रोस्पाइनल फ्लूइड बोलते हैं। यहाँ पे देखो आप, हिंदी में लिखती हूँ। क्या होता है ये? सेरिब्रोस्पाइनल फ्लूइड होता है। हम बोलते हैं ना कि हमारे ब्रेन में एक लिक्विड भरा हुआ है, एक द्रव भरा हुआ है, वो द्रव क्या होता है? वो द्रव होता है सेरिब्रोस्पाइनल फ्लूइड। इसी की वजह से हमारे जो ब्रेन का कलर होता है, जैसे पश्च ब्रेन है, मध्य है और अग्र है, इनके कलर में क्या होता है? डिफरेंस होता है। ये डिफरेंस किसकी वजह से होता है? फ्लूइड की वजह से होता है। यानी कैसा होता है? ये धूसर रंग का होता है। अब आ, हाँ देखो यहाँ पे अग्र मस्तिष्क, मध्य मस्तिष्क और पश्च मस्तिष्क के पॉइंट्स लिखे हैं मैंने आपको, ताकि इजी रहे नोट करने में। हम ये देख लेते हैं एक बार। अग्र मस्तिष्क का मेन काम क्या है? सबसे पहले तो ये मुख्य सोचने वाला भाग है। मैंने आपको बताया कि हम जब कोई भी डिसीज़न लेते हैं ना, समझते हैं उस चीज़ को, तो वो सब किस पे डिपेंड करता है? हमारे अग्र मस्तिष्क पे डिपेंड करता है। किस पे डिपेंड करता है वो? हमारे अग्र मस्तिष्क पे। इसके बाद ग्राही से संवेग प्राप्त करने का क्षेत्र है ये। मैंने आपको बताया कि जो तंत्रिका कोशिका होती है ना, वो तंत्रिका कोशिका अगर किसी रिसेप्टर से आवेग को लेकर आ रही है, यानी विद्युत आवेग किसी संवेग को, मैसेज को लेकर आ रही है, तो वो मैसेज को लाकर, है ना, मेरे तंत्रिका कोशिकाओं के थ्रू मैसेज आया, कोशिकाओं के थ्रू मैसेज आने के बाद कहाँ गया वो मैसेज? वो गया स्पाइनल कॉर्ड के पास, मेरु रज्जु के पास, और मेरु रज्जु से कहाँ गया वो? वो गया ब्रेन के पास। ब्रेन के कौन से वाले पार्ट में गया वो? वो गया ब्रेन के अग्र मस्तिष्क में गया, ठीक है। अब अग्र मस्तिष्क में तो ये गया, जाने के बाद साहचर्य के क्षेत्र पृथक होते हैं, यानी कि सूचना, मैंने आपको बताया ना कि ये क्या करता है, पूरी मतलब ऑल ओवर जितनी भी है उससे रिलेटेड कोई थिंग उसको क्या करता है, लेगा, यानी कि देखेगा, देखने के बाद पहले से कौन सी सूचनाएं हैं, अभी कौन सी सूचनाएं आई हैं, उन सबको क्या करेगा, मैच करेगा। मैच करने के बाद डिसाइड करेगा कि क्या मैसेज आगे कन्वे करना है। तो साहचर्य के क्षेत्र कैसे होते हैं, पृथक पृथक होते हैं। अब ग्राही तो कौन कोई से भी हो सकता है। मैंने आपको बताया कि हमारी जो बॉडी होती है, यानी कि हमारा जो शरीर होता है, उसमें पांच इंद्रियां होती है। क्या होती हैं, पांच इंद्रियां होती है। तो उन पांच इंद्रियों में से ग्राही कोई भी अंग हो सकते हैं। आँखें हो सकती है, आँखों ने प्रकाश को ग्रहण कर लिया, आँख देखी। हाथ हो सकते हैं, जीभ हो सकती हैं, कान हो सकते हैं, नाक हो सकती है, हमारी त्वचा हो सकती है। ग्राही अंग कुछ भी हो सकते हैं। उसके बाद ऐच्छिक कार्य, ऐच्छिक कार्य का केंद्र है, ऐसे बोल सकते हैं हम। ऐच्छिक कार्य का केंद्र कैसे होगा, मैंने आपको बताया था पहले कि कोई काम है जो हम करना चाहते हैं, जैसे कि मैं हूँ, मैं लिखना चाह रही हूँ, आपको समझाना चाह रही हूँ, कुछ बोलना चाह रही हूँ, तो वो सारी चीज़ें कौन कोऑर्डिनेट कर रहा है, कौन कंट्रोल कर रहा है मेरी बॉडी में, वो सारी चीज़ें कंट्रोल कर रहा है मेरा अग्र मस्तिष्क। यानी कि जितनी भी ऐच्छिक क्रिया होती है, मैं जो अपनी इच्छा से जितना भी काम करूँगी ना, और इच्छा नहीं से मतलब अगर मुझे सोना है फिर भी मुझे जगना है, मेरी इच्छा नहीं हो रही है, तब वो किस पे चला जाएगा, जो आगे आएगा ब्रेन हमारा, मिड ब्रेन या हिंड ब्रेन जो भी है। बट अभी हम किसकी बात कर रहे हैं, फोर ब्रेन की बात कर रहे हैं, यानी कि हमारे अग्र मस्तिष्क की बात कर रहे हैं। और हमारी जो इच्छा है कि मुझे ये करना है, तो मुझे ये करना है, ये कौन नियंत्रित कर रहा है, मेरा अग्र मस्तिष्क कर रहा है। मुझे मेरा ब्रेन ऑर्डर दे रहा है कि हाँ तुझे करना है, तू कर ले, ठीक है। हुए ये सारे पॉइंट्स क्लियर आपको? ये बात हुई हमारे फोर ब्रेन की। अब बात करते हैं हमारे मिड ब्रेन की, कि मैंने आपको क्या बताया था और यहाँ क्या लिखा है। मध्य मस्तिष्क, मध्य मस्तिष्क क्या करेगा, अनैच्छिक क्रियाओं पर नियंत्रण करेगा। यार इच्छा नहीं है मेरी, फिर भी दिमाग बोल रहा है नहीं तुझे करना पड़ेगा। और ये सब कौन बोल रहा है, ये बोल रहा है हमारा मध्य मस्तिष्क। होता है ना बहुत बार, यार हम सो रहे हैं, हमें उठना है, हमें जाना है, लेकिन मन नहीं है हमारा, फिर भी दिमाग कहता है नहीं कर। बोलते हैं ना यार बहुत बार दिल और दिमाग अलग अलग बोलता है, वैसे दिल नहीं बोलता है बट जनरल लैंग्वेज में हम बोलते हैं कि हम चाहते कुछ हैं और करते कुछ हैं। तो उस कंडीशन में हमारा ब्रेन तो काम करेगा, बट ब्रेन का कौन सा वाला पार्ट काम करेगा, मध्य मस्तिष्क काम करेगा। मुझे उठना है पर मैं उठ नहीं पा रही हूँ क्योंकि आलस आ रहा है, क्योंकि इच्छा ही नहीं है उठने की। तो मिड ब्रेन बोल रहा है ठीक है मत उठ, नहीं मिड ब्रेन बोलेगा तुझे उठना पड़ेगा क्योंकि अनैच्छिक क्रियाओं पर नियंत्रण कर रहा है। जब अनैच्छिक क्रिया होती है तो मैं किस वाले पार्ट से सोचूंगी, मिड ब्रेन से सोचूंगी कि नहीं यार नहीं हो रहा है पर करना है।
इसके बाद सिर गर्दन आदि की प्रतिवर्ती क्रिया। सिर गर्दन की प्रतिक्रिया मैंने बताई ना आपको कि अगर लग जाती है तो हम, या कोई हमें आवाज़ लगाए तो हम एकदम टर्न होते हैं, है ना। और सिर जैसे कुछ हुआ है या फिर कहीं लगी हमें, कहीं जा रहे हैं हम, कहीं लगी है तो फटाफट क्या करते हैं, हमारे सिर को हटाते हैं। वो प्रतिवर्ती क्रियाएं जो कर रहे हैं पर उसकी जो क्रियाएं हो रही उससे हमें क्या मिल रहा है, ऑपोजिट आंसर मिल रहा है, उसको हम क्या बोलेंगे, प्रतिवर्ती क्रिया। यानी फट से हो रही है, अनचाही हो रही है, जिसमें ब्रेन हमारा सोचने समझने का वक्त नहीं ले रहा है, वो क्रियाएं कैसी होती, प्रतिवर्ती क्रियाएं होती हैं। और वो क्रिया किसके द्वारा नियंत्रित हो रही है, वो क्रियाएं नियंत्रित हो रही है हमारे मध्य मस्तिष्क के द्वारा। हुआ ये पूरा क्लियर आपको, अग्र मस्तिष्क और मध्य मस्तिष्क, है ना। देखो एक बार कि अग्र मस्तिष्क क्या कर रहा है, मध्य मस्तिष्क क्या कर रहा है। इसके बाद हम नेक्स्ट पढ़ने वाले हैं पश्च मस्तिष्क, यानी सबसे पिछला वाला मस्तिष्क जो पॉन्स और मेड्यूला से मिलके बना होता है। मैंने आपको बताया था अभी कि पश्च मस्तिष्क जो है हमारा वो किससे बना हुआ है, मेड्यूला से। मेड्यूला क्या कर रहा है, मेड्यूला कर रहा है बीपी और लार और वमन पर नियंत्रण। मैं आपको समझा चुकी हूँ, ये फिर से रिवाइज करने का कोई मतलब नहीं है। ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करता है, सलाइवा को कंट्रोल करता है, उल्टी आ रही है तो उल्टी पर भी कौन कंट्रोल कर रहा है, हमारा पश्च ब्रेन, पश्च ब्रेन का मेड्यूला कर रहा है। इसके बाद शरीर को बैलेंस करने वाले जितने भी काम हैं या हमारी बॉडी बैलेंस्ड है, वो सब कौन नियंत्रित कर रहा है, वो नियंत्रित कर रहा है हमारा पश्च ब्रेन। साइकिल चला रहे हैं हम, साइकिल चला रहे हैं, सीधी रेखा में चल रहे हैं, तो ये सब कौन देखेगा, ये सब बैलेंस करते हैं हमारा पश्च ब्रेन। हुआ ये पूरा क्लियर आपको? ये हो गई हमारी तंत्रिका कोशिकाओं का ब्रेन, ब्रेन वाला पार्ट खत्म। अब क्या होता है कि ब्रेन तो कंट्रोल कर रहा है, है ना। इससे पहले वाले लेक्चर में भी हमने इस पर थोड़ा सा डिस्कशन किया था, अभी हम इसको समझने वाले हैं कि तंत्रिका कोशिकाएं क्या कर रही है, ब्रेन तक मैसेजेस लेकर आ रही है। मैसेज आया, ब्रेन ने कंट्रोल भी कर लिया, लेकिन क्या होता है कि इन तंत्रिका कोशिकाओं की कुछ सीमाएं होती है। हमेशा तंत्रिका कोशिकाएं हर वक्त काम नहीं कर सकती, है ना। तो इनकी सीमाओं के बारे में हम पढ़ते हैं कि तंत्रिका कोशिकाओं की क्या-क्या सीमाएं होती है। तो मैंने आपको एक पिछले लेक्चर में बताया था कि हमारी बॉडी में क्या है, तंत्रिका कोशिकाओं का जाल फैला हुआ है, लेकिन ये तंत्रिका कोशिका जहाँ तक जाएगी मैसेजेस भी वहीं तक जाएंगे, और जहाँ तंत्रिका कोशिका नहीं जा रही है वहाँ का क्या, क्या वहाँ पे हमारी बॉडी काम नहीं करेगी, क्या वहाँ पे हमारी बॉडी वर्क नहीं करेगी? तो सीमाएं देखते हैं हम इसकी।
तंत्रिका कोशिकाओं की सीमाएं, क्योंकि कोई भी हो, है ना, यहाँ पे हम तंत्रिकाओं की बात कर रहे हैं, सीमाएं सबके साथ होती है। सीमाएं यानी कुछ रेस्ट्रिक्शंस होती है जहाँ पर आके ये चीज़ें ख़त्म हो जाती। तो तंत्रिका कोशिकाओं की क्या सीमाएं होगी, सबसे पहले पढ़ेंगे हम कि तंत्रिका कोशिकाएं क्या होती है, सिर्फ वहीं तक काम करती है जहाँ तक वो है, यानी कि विद्युत संवेग जो होते हैं, यानी कि जो मैसेजेस होते हैं, विद्युत संवेग केवल वहीं तक जाते हैं। कहाँ तक जाते हैं बताओ, किसी को पता हो तो। वहीं तक जाते हैं जहाँ तक तंत्रिका कोशिकाएं फैली है या है, इतना सा हम लिख सकते हैं ना। कहाँ तक जाते हैं विद्युत संवेग, केवल वहीं तक जाते हैं जहाँ तक तंत्रिका कोशिकाएं हैं, है ना। अब यानी कि जहाँ तक तंत्रिका कोशिकाएं, मतलब ये कहाँ पर नहीं जा पा रहे हैं, प्रत्येक कोशिका में नहीं जा पा रहे, यानी कि प्रत्येक कोशिका में विद्युत संवेग का स्थानांतरण नहीं हो सकता। उस कंडीशन में क्या होगा, विद्युत संवेग का आदान प्रदान नहीं होता। उस कंडीशन में क्या होता है, एक सिस्टम काम करता है हमारी बॉडी में, यानी कि बॉडी के पास हर प्रॉब्लम का सॉल्यूशन है। तंत्रिका कोशिका काम नहीं कर रही, कोई बात नहीं, तंत्रिका कोशिकाओं की जगह एक ऑल्टरनेट है, वो होता है एंडोक्राइन सिस्टम। क्या बोला जाता है इसे, एंडोक्राइन सिस्टम। इस सिस्टम से क्या होता है कि जिन कोशिकाओं में, यानी कि बॉडी के जिस पार्ट में तंत्रिका कोशिकाएं नहीं जा पा रही, यानी कोशिकाओं के अंदर तंत्रिका कोशिकाएं काम नहीं कर रही, वहाँ पे क्या काम करता है, वहाँ पे काम करता है एंडोक्राइन सिस्टम। एंडोक्राइन सिस्टम मतलब अंतःस्रावी ग्रंथियाँ।
कुछ कुछ रिमाइंड हो रहा है। इससे पहले वाले लेक्चर में अंतःस्रावी ग्रंथियाँ बोला था मैंने कि हम पढ़ेंगे आगे वाले लेक्चर में, बट अनफॉर्चुनेटली इस वाले लेक्चर में भी नहीं कंप्लीट हो पाएगा क्योंकि टाइम लिमिट है हमारे पास। इसका जो बाद वाला लेक्चर होगा हम उसमें अंतःस्रावी ग्रंथि अच्छे से पढ़ेंगे। अभी आप ये समझो कि प्रत्येक कोशिका में तो विद्युत संवेग जा नहीं पा रहा है, यानी तंत्रिका कोशिका जिससे जो संवेग आ रहा है वो प्रत्येक कोशिका में नहीं जा पा रहा है। उस कंडीशन में क्या हो रहा है, एंडोक्राइन सिस्टम वर्क कर रहा है, अंतःस्रावी ग्रंथियाँ काम कर रही है। बहुत सारी अंतःस्रावी ग्रंथियाँ होती हैं हमारी बॉडी में। एक तो मैंने अभी आपको बताई है जब ब्रेन पढ़ाया है, याद करो अभी दो मिनट पहले बताया है। देखो इसमें कोई अंतःस्रावी ग्रंथि दिख रही है? ग्रंथि तो एक ही नाम दिख रहा है आपका, पीयूष ग्रंथि। Yes, this is endocrine gland, अंतःस्रावी ग्रंथि है। ये अंतःस्रावी ग्रंथि क्या करती है, ये नहीं, ओवरऑल जितनी भी अंतःस्रावी ग्रंथि होती है वो क्या करती है, कोशिका के अंदर स्रावण का काम करती है। और सिर्फ स्रावण करके रुक नहीं रही है, उस स्रावण से क्या होता है कि स्रावण किसका हो रहा है, सबसे पहले स्रावण हो रहा है हॉर्मोन्स का, यानी कुछ रासायनिक पदार्थों का। ये कुछ जो रासायनिक पदार्थ हैं, इन रासायनिक पदार्थों का काम क्या है, इनका काम भी क्या है, सूचनाओं को ट्रांसमिट करना, यानी सूचनाओं को एक कोशिका से दूसरी कोशिका में लेकर जाना। लेकिन इनको क्यों काम करना पड़ रहा है, क्योंकि तंत्रिका कोशिका नहीं है, इसलिए कौन काम कर रहा है, अंतःस्रावी ग्रंथियाँ काम कर रहा है। अब अंतःस्रावी ग्रंथियाँ इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये क्या करती हैं, डायरेक्ट ब्लड में हॉर्मोन्स का सिक्रेशन करती हैं। आ रहा है समझ या नहीं आ रहा है? आ रहा होगा, इतना टफ भी नहीं है, बहुत इजी है सारी चीज़ें। क्या हो रही है अंतःस्रावी ग्रंथियाँ कि जो हार्मोन्स है अपने, जो रासायनिक पदार्थ है, उनका स्रावण कहाँ पे कर रही है, सीधे ब्लड में कर रही है। यानी सीधे ब्लड में कर रही है तो ब्लड कहाँ पे जा रहा है, कोशिकाओं में जा रहा है। और कोशिकाओं से जो भी अंदर इंटरनल उनके रिसेप्टर्स हैं, जो उनको ग्राही ऑर्गन जिनको कहा जाता है, वो उनको रिसेप्ट कर रहे हैं, अंदर से उनको एक्सेप्ट कर रहे हैं। और एक्सेप्ट करने के बाद उनके जो भी मैसेजेस हैं जो उनको आगे वाली सेल में कन्वे करना है, वो किसके थ्रू कन्वे करवा रहे हैं, वो करवा रहे हैं इस केमिकल सब्सटेंस के थ्रू, यानी कि इन हॉर्मोन्स के थ्रू। हॉर्मोन्स हमारी बॉडी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, बताऊंगी मैं आपको आगे, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। तो एक सीमा तो ये हो गई कि विद्युत संवेग केवल वहीं तक जाते हैं जहाँ तक तंत्रिका कोशिकाएं जाती है, ठीक है। अब इसके बाद हम पढ़ेंगे कि सेकंड क्या सीमा है।
देखो दूसरी सीमा हम इधर पढ़ते हैं। सीमा मतलब सीमा वो मैं समझना। इसमें क्या होता है कि एक कोशिका, एक कोशिका से मतलब यहाँ पे एक तंत्रिका कोशिका की बात हो रही है, ठीक है। एक कोशिका आवेग लेने के बाद, एक कोशिका ने एक बार आवेग ले लिया, दूसरे आवेग में समय लेती है। मैं क्लियर करती हूँ आपको क्या लिखा है मैंने, यानी कि लगातार कार्य नहीं कर सकती, है ना। हम ये जो सीमाएं पढ़ रहे हैं ना, सीमाएं मतलब आप ये समझ लो कि हम क्या तंत्रिका कोशिकाओं की कमियां पढ़ रहे हैं। क्या पढ़ रहे हैं हम? तंत्रिका कोशिकाओं की कमियां, की क्या कमियां होती है। कमियां सब में होती है, तो हमारी तंत्रिका कोशिकाओं में भी कमियां हैं। एक कमी तो हमने ये देख ली कि सिर्फ तंत्रिका कोशिका जहाँ जहाँ होगी वहाँ वहीं संवेग जाएगा, सिर्फ तंत्रिका कोशिकाओं में ही संवेग जाएगा। अब ये जो तंत्रिका कोशिकाएं होती है, देखो हम ना अगर किसी गर्म चीज़ को हाथ लगाते हैं या गर्म मोमबत्ती पे हमने हाथ लगाया, यहाँ पे हमने एक बार हम हाथ लगाएंगे, ठीक है, हम दूसरी बार हाथ लगाएंगे, धीरे धीरे क्या होता है कि हमें वो गर्म कम लगने लगता है ना। हम अगर गर्म पानी की तपेली या फिर गर्म पानी की बॉटल हाथ में लेते हैं तो एक बार जैसे ही बॉटल हाथ में लेते हैं हमें कितना गर्म लगता है, हम फट से हाथ हटा लेते हैं या जो भी है किसी चीज़ से उसको पकड़ते हैं। पर धीरे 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 क्या होता है वो हमें नॉर्मल लगने लगता है, या फिर नॉर्मल नहीं भी लगता है तो हमें इतना फ़र्क नहीं पड़ता है। क्यों नहीं पड़ता? इसलिए नहीं पड़ता है कि वो ठंडा होता जा रहा है, है ना, इंस्टेंट तो ठंडा होगा नहीं। वो इसलिए पड़ता है कि जब एक बार हमारी कोशिका ने, है ना, एक बार हमारी कोशिका ने उस इम्पल्स को ग्रहण किया तो संवेग आया, उसको ले लिया, लेने के बाद वही यहाँ से गया, पूरा यहाँ से गया, मेरु रज्जु में गया और यहाँ से गया, गया हमारे ब्लड उसमें ब्रेन में गया। अब कोशिका ने लिया, मेरु रज्जु तक गया, ब्रेन के पास गया, ब्रेन ने वापस दिया, हाथ हटाया। लेकिन जब वापस हाथ लगाएंगे उसके ऊपर तब हमें इतना गर्म नहीं लगेगा, गर्म तो लगेगा लेकिन जो हमारी तंत्रिका कोशिकाएं हैं वो इंस्टेंट उस इम्पल्स को ग्रहण नहीं कर पाएगी। कहने का ये मतलब है मेरा कि जो कोशिकाएं होती है, है ना, ये एक आवेग लेने के बाद, यानी एक विद्युत आवेग लेने के बाद दूसरे आवेग को लेने में थोड़ा वक्त लेती है, थोड़ा सा समय लेती है, कंटिन्यू नहीं कर पाती। यानी कि एक के बाद एक, अगर एक बार आवेग को ले लिया तो उसको क्या चाहिए, फिर से प्रिपेयर होने में, उस कोशिका को फिर से प्रिपेयर होने में क्या चाहिए, थोड़ा सा टाइम चाहिए। तो ये एक कमी बोल सकते हैं हम इसको, क्या होती है कि टाइम लेती है, यानी कि एक बार तो आवेग ले लिया, लगातार कार्य नहीं कर सकती। और एक चीज़ और लिखो, लगातार आवेग उत्पन्न नहीं कर सकती। आया समझ में? देखिए कमियां तो बहुत सारी होती है, बट जो मेन जो दो हैं तो मुझे लगा कि आपको बताना चाहिए, या ऐसा बोल सकते हैं कि ये दो क्या कर रखी है आपकी बुक में दे रखी है, तो अभी हमारे पास जितना है हमें सिर्फ उतना ही पढ़ना है। कमियां आई होप दोनों आपको समझ आ गई होगी कि क्या क्या है। सबसे मेन कमी ना है ये वाली लगती है मुझे, क्योंकि यार अगर लगातार आवेग ही नहीं ले पा रही है तंत्रिका कोशिका, यानी कंटिन्यू काम कर ही नहीं पा रही है, तो फिर इसकी जगह हमें कुछ ऑल्टरनेट चीज़ चाहिए, क्योंकि अगर लगातार आवेग नहीं हो पा रहा है तो उस कंडीशन में क्या होगा, मैंने आपको बताई ही है उस कंडीशन में क्या होगा। तब काम करती है हमारी अंतःस्रावी ग्रंथियाँ। हर ऑल्टरनेट हमारे बॉडी के पास प्रेजेंट है, यानी नेचर के पास हर चीज़ है, हर चीज़ का तोड़ है। वैसे ही यहाँ पे अगर तंत्रिका कोशिका नहीं काम करी कोई बात नहीं, नो प्रॉब्लम, तंत्रिका कोशिकाओं की जगह कोशिकाओं में काम करने के लिए हमारे पास क्या है, अंतःस्रावी ग्रंथियाँ। ये अंतःस्रावी ग्रंथियाँ काम करेगी और क्या होगा, हार्मोन्स का सिक्रेशन करके, कैसे कर रही है हार्मोन्स का सिक्रेशन, डायरेक्टली ब्लड में, उसके थ्रू ये सारे जो वर्क है हमारे ये कोऑर्डिनेट हो रहे हैं। ओके, यह है आपको समझ। अब ये चीज़ यहीं पे हम ख़त्म करते हैं हमारे ब्रेन को। ब्रेन हमारा ख़त्म, ख़त्म मतलब देखिए ब्रेन तो बहुत मतलब लार्ज स्केल पे हम पढ़ सकते हैं इसको, ख़त्म होने वाली चीज़ ही नहीं, क्योंकि बहुत माइन्यूट माइन्यूट सी चीज़ें भी है जो हमें पढ़ना है। मतलब अगर आप आगे जो हायर क्लासेस रहती है उसका अगर ब्रेन देखो है ना, या अगर आप इन फ्यूचर अगर बायो लेते हैं तो देखने को मिलेगा ही आपको, तो पूरे ब्रेन पे पूरा एक चैप्टर बेस्ड है ना, पूरा एक चैप्टर, बहुत बड़ी बात होती है पूरा एक चैप्टर बेस्ड होना किसी भी एक चीज़ पे। और अगर ऐसा देखा जाए तो पूरी रेफरेंस बुक्स भी है। तो यहाँ पर अभी हमने कितना पढ़ा है, जितनी आपको ज़रूरत है, जितनी आपको ज़रूरत है से मतलब जितनी आपकी बुक में दे रखा है। आपकी बुक में सिर्फ इतना सा दे रखा है तो हम इतना ही पढ़ेंगे। जब आप आगे हायर क्लासेस में जाएंगे, हम्म, जैसे जैसे आपकी क्लासेस बढ़ेगी वैसे वैसे क्या होगा, आपके पास कंटेंट भी बढ़ता जाएगा, है ना। यानी अभी हमने सिर्फ ब्रेन के तीन पार्ट्स देख लिए कि फोर ब्रेन होता है, मिड ब्रेन होता है, हिंड ब्रेन होता है। जब आगे हम आएंगे तो हम फोर ब्रेन के भी टाइप्स पढ़ेंगे, मिड ब्रेन के भी टाइप्स पढ़ेंगे, हिंड ब्रेन के भी टाइप्स पढ़ेंगे। इसके बाद अभी हमने जो छोटी छोटी बात करी है कि स्पाइनल कॉर्ड क्या होती है, क्या होती है, तब हम इनके ट्रांसवर्स सेक्शन देखेंगे, लॉन्गिट्यूडिनल सेक्शन देखेंगे, ब्रेन का एक एक जो पार्ट होता है इसको बहुत अच्छे से स्टडी करेंगे। लेकिन अभी सिर्फ इतना ही पढ़ेंगे क्योंकि इतना ही दे रखा है आपके चैप्टर्स में। ये पूरा हुआ है ना आपको क्लियर, रिवाइज़ करवाने की कोई ज़रूरत नहीं है, दो तीन बार रिवाइज़ करवा चुकी हूँ मैं। हाँ, बस ये है कि जब आप पढ़ने बैठे तो आप आपकी बुक लेकर पढ़ने बैठे, इससे क्या होगा आपको डायग्राम क्लियर होगा। वैसे मैंने यहाँ पे ऑलरेडी बहुत अच्छे से डायग्राम ड्रॉ किया है, आई डोंट थिंक सो कि इसके बाद आपको बुक की नीड रहेगी, क्योंकि जो मेन मेन चीज़ें हैं एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से वो सारी मैंने आपको बताई दी है कि क्या क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट है और क्या क्या चीज़ें आ सकती हैं। इसके बाद अगर आपको समझ आ रहा है और आगे आप कंटिन्यू करना चाहते हैं तो हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें अपने फ्रेंड्स के साथ। इससे क्या होगा कि स्टूडेंट्स में अवेयरनेस बढ़ेगी और आगे जो अच्छे अच्छे कंटेंट हम लेकर आने वाले हैं, है ना, आपकी क्लास से रिलेटेड, वो भी आपको उसके नोटिफिकेशंस भी मिलते जाएंगे, जिससे आई होप अच्छा स्कोर करेंगे आप आपकी क्लास में। तो ये रिवाइज़ कीजिए। इससे पहले जो हमने तंत्रिका कोशिका के बारे में जो चीज़ें पढ़ी हैं वो सब पढ़ी है आप। अब आगे जिसके बाद नेक्स्ट लेक्चर आने वाला है हमारा इस चैप्टर से रिलेटेड, वो है अंतःस्रावी ग्रंथियाँ ना, जो भी यहाँ पे मैंने आपको एक बताई है पीयूष ग्रंथि, यानी कि अंतःस्रावी ग्रंथियाँ क्या होती है, हमारी बॉडी में अंतःस्रावी ग्रंथियाँ कितनी होती है और कहाँ पर सिचुएटेड होती है, यानी कहाँ पर आ, होती है वो हमारी बॉडी में, है ना, उसका लोकेशन क्या होता है हमारी बॉडी में, वो सारी चीज़ें हम पढ़ेंगे। और ये अपना सिक्रेशन डायरेक्टली ब्लड में कैसे करती है और कौन-कौन से हार्मोन्स को सिक्रेट करती है, वो हार्मोन्स हमारी बॉडी के लिए किस तरह इंपॉर्टेंट होते हैं, ये सारा कुछ हम किस में पढ़ने वाले हैं, हमारे नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ने वाले हैं। तब तक इसको पढ़िए, अच्छे से पढ़िए, पहले वाले वीडियोस को पढ़िए। अगर कोई डाउट होता है आपको, हम्म, अगर इससे रिलेटेड या और भी किसी वीडियो लेक्चर से रिलेटेड जो मैंने पढ़ाया है, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। वहाँ पे आपका पूरा क्लियर होगा कि क्या प्रॉब्लम आ रही है आपको, ठीक है। तब तक मिलते हैं हम नेक्स्ट लेक्चर में अंतःस्रावी ग्रंथियों के साथ। तब तक के लिए बाय।